hello doston namaskar, swagat hai aap sabhi ka ek aur nayi video mein. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने WhatsApp par status kaise laga sakte ho. वैसे तो आप सभी में से काफ़ी सारे लोगों को ये बातें पता होती हैं कि WhatsApp me status kaise lagate hain, लेकिन आप में से बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो अभी WhatsApp चलाना अच्छे तरीके से नहीं जानते हैं और उन्हें WhatsApp par status kaise lagate hain ये नहीं पता होता है। तो अगर आपको भी अभी तक नहीं पता है कि WhatsApp par status kaise lagate hain तो इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि आप WhatsApp पर कोई भी स्टेटस, चाहे वो फ़ोटो हो चाहे वो वीडियो हो, कैसे लगा सकते हैं।
लेकिन अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए, यहाँ पर क्लिक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को जो है सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पर एक घंटी आएगा, इसको दबा के ऑल पे ज़रूर से प्रेस करिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ।
तो सबसे पहले आप अपने WhatsApp को ओपन करिए। WhatsApp को ओपन करने के बाद ऊपर की साइड में आपको ये जो स्टेटस का ये जो बटन दिखाई दे रहा है, इस पर ही आपको क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर जो ये जो ये वाला एरिया दिखाई दे रहा है, इस एरिया में अगर आपके दोस्त जितने भी हैं, अगर उन्होंने अपना WhatsApp status लगाया होगा तो यहाँ पर दिखाई देगा। लेकिन अगर आप अपना WhatsApp par status लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इस ये जो प्लस का बटन है, इस वाली बटन पे जो है क्लिक करना होगा। ये जो माई स्टेटस लिखा हुआ है, तो हम जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आप भी जैसे ही इस पर क्लिक करोगे, इसके बाद आपके मोबाइल का बैक कैमरा चालू हो जाएगा। जैसे कि अभी देख सकते हो मेरे मोबाइल का बैक कैमरा चालू है। और यहाँ पर आप चाहो तो डायरेक्ट यहाँ पर फ़ोटो भी क्लिक कर सकते हो और वीडियो भी शूट करके डायरेक्ट यहीं से स्टेटस पर लगा सकते हो। लेकिन अगर आपने कोई पहले से फ़ोटो क्लिक करके अपने फ़ोन में रखी है या फिर पहले से कोई वीडियो को मतलब क्लिक करके रखा है या फिर वीडियो बना करके रखा है, उसको आप जो है अपने स्टेटस में लगाना चाहते हो तो इसके लिए आपको इस तरीके से स्लाइड करना है और यहाँ पर जितने भी फ़ोटो या फिर वीडियो होंगे वो सब के सब यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर मेरी एक वीडियो भी आ चुकी है जिसको मैंने अभी रिकॉर्डिंग की है और यहाँ पर जो है काफ़ी सारे फ़ोटोज़ भी मेरे यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। नीचे की साइड में भी आप स्क्रॉल करोगे तो आपके सारे वीडियो और फ़ोटोज़ दिखाई देंगे। तो यहाँ पर जो है आपको स्टेटस पर जो भी वीडियो जो भी फ़ोटो को सेट करना है उसको जो है सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे फ़ोटोज़ को डाउनलोड करके रखा था, मैं इनमें से ही कोई एक फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए मुझे ये वाला फ़ोटो स्टेटस में लगाना है तो मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया है।
आपको भी इसी तरीके से कोई भी वीडियो या फिर कोई भी फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है। नीचे की साइड में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ये वाला, जैसे कि देख सकते हो सेंड का, तो आपको जस्ट इस सेंड बटन पर ही क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर दोबारा से आपको सेंड पर क्लिक करना है और इस तरीके से सेंडिंग होना स्टार्ट होगा। जैसे कि आप ऊपर की साइड में देख सकते हो यहाँ पर सेंडिंग लिखा हुआ है और कुछ देर बाद ही ये जैसे ही अपलोड होता है, जैसे ही ये सक्सेसफुल सेंड हो जाता है, इसके बाद इस तरीके से देख सकते हो यहाँ पर जो है सेंडिंग का बटन नहीं आ रहा है और जस्ट now का बटन आ चुका है। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जितने भी लोगों ने देखा होगा यहाँ पर वो दिखाई देगा। अभी देख सकते हो यहाँ पर किसी भी लोग ने नहीं देखा है, इसलिए ज़ीरो व्यूड दिखा रहा है, यानी मेरे अभी किसी भी दोस्त ने इसको नहीं देखा है। अगर आप इस स्टेटस को डिलीट भी करना चाहो तो यहाँ पर एक डिलीट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप डिलीट भी कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने व्हाट्सएप पर कोई भी जो है स्टेटस में वीडियो या फिर फ़ोटोज़ को लगा सकते हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। चैनल पर नए तो भाई सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।